Hello friends, welcome back to another video. आज की इस वीडियो में भाई हम लोग बात करने वाले हैं कि आप लोग ये तो जानते होंगे न्यूज़पेपर आज हर घर में आता है, ज़्यादातर घरों में न्यूज़पेपर आज के ज़माने में भाई आने लगा है। लेकिन क्या आप लोग ये जानते हैं कि जो न्यूज़पेपर हम लोगों को तीन, चार और पाँच रुपये में मिल जाता है वो असली में कितने रुपये में बनता है और वो जो न्यूज़ कंपनी होती है वो कैसे पैसे कमाती है, न्यूज़पेपर की जो कंपनी होती है। तो आप लोगों को बता दें कि जो एक पेपर हम लोग खरीदते हैं जो कि तीन, चार या पाँच रुपये में हम लोग के घर में आ जाता है, उसकी असली जो मैन्युफैक्चरिंग वाला प्राइस होता है वो होता है बीस रुपये। अब आप लोग सोचोगे तो कंपनी हम लोगों को इतने सस्ते में क्यों देती है? तो आपको बता दें जो कंपनी होती है newspaper company, वो हम लोगों को कभी भी मैन्युफैक्चरिंग प्राइस पे करने के लिए नहीं बोलती, वो सिर्फ डिस्ट्रीब्यूटिंग चार्ज पे करने के लिए बोलती है। डिस्ट्रीब्यूटिंग चार्ज क्या होता है, वो आपके जो घर घर पहुंचाती है, बांटते हैं लोग, उनका वो जो डिस्ट्रीब्यूटिंग चार्ज होता है कंपनी सिर्फ वही लेती है और जो पेपर होता है वो आपको बिल्कुल फ्री पहुँचाती है। अब आप लोग सोचोगे कि वो पैसे कैसे कमाती होगी कंपनी, तो अब आप लोगों को बता दें कि जो newspaper company होती है वो अपने एड्स से पैसे कमाती है। जो उनके वाले न्यूज़पेपर में आपको ऐड देखने को मिलते होंगे किसी भी बड़े-बड़े शॉप के या किसी भी शो के, तो वो उनसे पैसा कमाती है। एक छोटे से ऐड के भी newspaper company जो होती है वो दस हज़ार रुपये तक ले लेती है। तो ये बिल्कुल उसी तरीके है जैसे यूट्यूब और अदर कंटेंट क्रिएटर वाले प्लेटफॉर्म है, उसमें जो आप लोग देखते हैं कि कंटेंट तो बिल्कुल फ्री होता है, लेकिन जो ऐड होता है उसके जरिए कंपनी बिल्कुल पैसे कमाती है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि जो न्यूज़पेपर वाली कंपनी होती है वो कैसे पैसे कमाती है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए फैक्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।